लॉकडाउन के दौरान राजस्थान में फंसे उत्तर प्रदेश के करीब साढ़े सात हजार कोचिंग छात्रों को लेने के लिए यूपी सरकार ने दो सौ बावन बसें कोटा भेजी हैं। ये सभी छात्र मेडिकल और इंजीनियरिंग की तैयारियों के लिए कोटा में कोचिंग कर रहे हैं। वहीं के हॉस्टलों और पीजी में रह रहे हैं। आपको बता दें कि गुरुवार को राजस्थान और यूपी सरकार ने कोटा में फंसे छात्रों को वापस लाने के लिए बसों का इंतजाम करने का फैसला लिया था। इसके बाद 102 बसें झांसी और 150 बसें आगरा से रवाना हुई। शुक्रवार देर रात ये बच्चे बसों से यूपी के लिए रवाना हो गए, मगर इससे पहले बस स्टैंड पर हजारों छात्रों के एक साथ इकट्ठा होने से लॉकडाउन की धज्जियां उड़ गई। प्रशासन सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी करवाने में असफल रहा। आपको बता दें कि कोटा में पढ़ाई कर रहे यूपी के इन छात्रों को एक दिन पहले ही बता दिया गया था कि आपको लेने यूपी से बसें आएंगी, अपना सामान तैयार रखें। बस स्टैंड पर घर जाने को तैयार बैठे अभिषेक त्रिपाठी ने बताया कि वह यूपी में कन्नौज के रहने वाले हैं। कोटा में एक संस्थान में नीट की तैयारी कर रहे हैं। अभिषेक के मुताबिक उनको 16 अप्रैल की शाम कोचिंग से मैसेज आया कि आप अपना बैग तैयार रखिए, कल आपको घर ले जाने के लिए बसें आ रही हैं। इससे अभिषेक काफी खुश थे। हालांकि हॉस्टल से निकलने के बाद वे नर्वस भी हो रहे हैं। उन्हें कोरोना संक्रमित होने का डर सता रहा है, कारण कि उनका घर बहुत दूर है। अभिषेक ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान बस यूं ही टाइम कट रहा था, पढ़ाई नहीं हो पा रही थी। दोस्त भी सब अंदर से घबराए हुए थे कि कहीं कोई संक्रमित ना हो जाए। इस दौरान मम्मी पापा से रोजाना 8-10 बार बात होती थी। वह कहते थे कि जब मन में आए तभी बात कर लेना। छात्र ने कहा कि लॉकडाउन में परेशानी कोई नहीं आई, लेकिन थोड़ा सा डर जरूर है। वहीं लखनऊ निवासी गौरव ने बताया कि हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है, यहाँ रहते तो भी कोई टेंशन नहीं थी। कल पता चला कि बसें आ रही हैं और घर जा सकते हैं, इसलिए जा रहे हैं। यूपी में प्रतापगढ़ निवासी आकांक्षा सिंह कोटा में पिछले 2 साल से एमबीबीएस की तैयारी कर रही है। वह यहाँ 11वीं क्लास से पढ़ रही है। आकांक्षा ने बताया कि घर जाने के लिए बसें आएंगी, यह मैसेज मिलने पर काफी एक्साइटमेंट है। घर जाना अच्छा लग रहा है क्योंकि हॉस्टल में थोड़ी दिक्कत रहती है। यहाँ लॉकडाउन के दौरान खाना बाहर से आता था, इसलिए डर था कि कहीं संक्रमण ना हो जाए। देखिए एक विशेष रिपोर्ट।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.